17 वर्षों से लगातार अपनी सेवा दे रहे एक हिंदी दैनिक के वरिष्ठ फोटोग्राफर राजेश सिंह के अकस्मात निधन से पत्रकारिता जगत के साथ सामाजिक व राजनीतिक क्षेत्रों में शोक की लहर दौड़ गई है। लंबे समय से मधुमेह रोग से बीमार चल रहे राजेश को उनके परिजनों द्वारा इलाज के लिए पैतृक शहर कानपुर ले जाया गया था, जहां गुरुवार की रात अचानक तबीयत बिगड़ी और अस्पताल में इलाज के दौरान उनकी मौत हो गई। मूलतः उत्तर प्रदेश गरड़िया के रहने वाले राजेश अपने पीछे पत्नी के साथ 2 संतान छोड़ गए हैं। खड़ी कानपुरिया बोली और हंसमुख चेहरा से लोगों के बीच अपनी अमिट छाप छोड़ने वाले राजेश की मौत के बाद भागलपुर के कला केंद्र में शुक्रवार फोटो जर्नलिस्ट क्लब की ओर से शोक सभा का आयोजन किया गया, जिसमें दर्जनों पत्रकार, छायाकार के साथ शहर के बुद्धिजीवियों ने भी शिरकत की और उनके तैलचित्र पर श्रद्धा सुमन अर्पित कर उनकी रूह के शांति के लिए 2 मिनट का मौन भी रखा। इस मौके पर दैनिक समूह के वरिष्ठ पत्रकार रहे मोहम्मद एसए शाद को भी लोगों ने याद किया और उन्हें भी श्रद्धा सुमन अर्पित की गई। बता दें कि पेनक्रियाज में इन्फेक्शन के दौरान मोहम्मद साद की बीते दिनों पटना में मौत हो गई थी। हालांकि भावनाओं को व्यक्त करने के लिए अल्फाज नहीं मिल रहे। जो आया है उनका एक न एक दिन जाना तय है, लेकिन कोई इस तरह भी भला जाता है क्या? सन्मार्ग समूह की ओर से आपको भी राजेश सत सत नमन। भागलपुर से सन्मार्ग टीम की रिपोर्ट।
वरीय फोटोग्राफर राजेश सिंह जी का आकस्मिक निधन होने के कारण न केवल पत्रकार जगत, मुझे लगता है कि राजेश जी का सब लोगों से, चाहे वो राजनीतिक क्षेत्र से जुड़े लोग हों, चाहे वो चिकित्सा से जुड़े क्षेत्र के लोग हों, हर क्षेत्र के लोगों से उनका एक अपना निजी संबंध था, निजी जुड़ाव था। तो स्वाभाविक है कि सबको इस बात का काफ़ी आश्चर्य और अभी तक विश्वास नहीं हो रहा कि राजेश सिंह जी जो कल तक हमारे बीच थे और हम लोगों के बीच फोटोग्राफी और बाकी चीज़ों के बहाने उनसे मुलाकात होती थी, तो अब वो हमारे बीच नहीं है। इस दुख की घड़ी में हम सभी लोगों ने मिलकर, सभी समाज के लोगों ने और सभी पत्रकारों ने मिलकर आज उन्हें श्रद्धांजलि अर्पित देने का काम किया।
अपने साथ काम करने वाले साथी राजेश अखबार का वरीय फोटोग्राफर था और एक और मित्र जो जिनका निधन कुछ दिन पहले दिल्ली में हुआ था, एस ए शाद, जो भागलपुर के बहुत ही वरिष्ठ पत्रकार रहे हैं, उन दोनों को हम लोगों ने श्रद्धांजलि अर्पित की। लेकिन हम लोगों ने शहर के लोगों को भी आमंत्रित किया था, तो हमारे बीच शहर के लोग भी आए और उन्होंने श्रद्धांजलि अर्पित की।
sanmarg भागलपुर के वीडियोज देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।